So hey guys, welcome to Loversy. Today I will going to explain the benefits of using aloe vera gel. So basically मैं बात करूँ तो एलोवेरा बेसिकली आपकी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, आपके स्किन में ज़रूरी सेल्स को आप बेसिकली फ्रेश आउट करता है, ठीक है, और जो डेड सेल्स या रप्चर हो रहे हैं, जो फिर कमज़ोर सेल्स हो रहे हैं, तो उन्हें भी ये हील आउट करता है, ठीक है। सो अब ये आपकी स्किन में एक फ्रेशनेस प्रोवाइड करता है और आपके डार्क स्पॉट्स, रिंकल्स, पिंपल्स आपके जितने भी हैं, ठीक है, और खुरदुरापन जो कि आपकी स्किन में है तो उसे आप एकदम रिमूव कर देगा और आपके चेहरे पर बेसिकली एक लेयर टाइप का फॉर्म करेगा, और जो कि बेसिकली आपके पूरे होल फेस, अगर कि फेस की बात करूँ या फिर स्किन टिश्यू जहाँ पे भी आपने अप्लाई किया है वहाँ से आपके पूरे नेचुरल मॉइस्चर्स को बेसिकली बहुत ही ज़्यादा नरिश करेगा, ठीक है, नेचुरल मॉइस्चर को एकदम बनाए रखेगा। और जो फिर आपके बैक्टीरियल इन्फेक्शन जैसे फेस पे है या फिर डार्क स्पॉट्स हैं तो उसे वो तुरंत ही रिमूव करेगा, ठीक है। सो इसका कंसिस्टेंट यूज़ अगर आप करते हैं तो डार्क स्पॉट से बेसिकली आप सेवन डेज़ में ही आप इससे राहत पा सकते हैं। और अगर कहीं पे स्किन पे बहुत ही ज़्यादा धब्बा है, ठीक है, तो इसे आप यूज़ करिए, सेवन डेज़ में आपके वो धब्बे जो हैं वो कम होना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। सो ये एक ग्रेजुअल प्रोसेस होता है। So I hope you will understand. So अब बात करते हैं कि Aloe Vera Gel क्यों अप्लाई करना चाहिए। सो एलोवेरा बेसिकली रिच होता है आपका Viatamin E में, और इसमें बेसिकली बहुत ज़्यादा antioxidants होते हैं जो कि आपकी फेशियल स्किन या फिर कई कोई भी इस बॉडी पार्ट्स की स्किन पे बहुत ही ज़्यादा नरिशमेंट प्रोवाइड करते हैं। सो जेल बेसिकली मैंने पहले भी कहा है, gel basically faster rate of absorption होता है as compare to any cream, ठीक है। सो ये एब्जॉर्ब भी बहुत जल्दी होता है और आपको आपका बेसिकली जो नेचुरल ग्लो है उसमें बेसिकली अगर आप इसको लगा भी लेंगे तो कोई पहचान नहीं सकता कि आपने कुछ लगाया हुआ है, ठीक है। तो ये इसका बेनिफिट होता है कि एकदम चिपक जाता है, लेयर बना लेता है, ठीक है। सो और ये बेसिकली Aloe Vera Gel एक ट्रांसपेरेंट जेल भी है, ठीक है। सो इसका कोई कलर नहीं है, वैसे तो ये ग्रीन दिख रहा है, वैसे ये है ट्रांसपेरेंट जेल, ठीक। और बेसिकली अगर आप नेचुरल एलोवेरा जो कि वहाँ आपके प्लांट्स में होता है उसे अगर आप एक्सट्रैक्ट करें और उसे आप तुरंत ही मॉर्निंग में लगाएं या नाइट में भी लगाएं तो उससे बेस्ट कोई चीज़ नहीं है, ठीक है, क्योंकि वो नेचुरल चीज़ है, ठीक है। उसमें बेसिकली नेचुरल antioxidants हैं, नेचुरल oxygen है उसके अंदर, ठीक है। एलोवेरा में बेसिकली oxygen कंटेंट भी बहुत ज़्यादा होता है। तो आप as you all know our body is made from seventy percent water, ठीक है। तो वाटर बेसिकली किससे बना है, H two O, oxygen plus hydrogen. तो oxygen बेसिकली बहुत ज़्यादा है, तो आपके सेल्स में बेसिकली ऑक्सीजनेटेड सेल्स को बढ़ाएगा और आपकी जो रप्चर सेल्स हैं उसमें ब्लड सर्कुलेशन को इंक्रीज़ करेगा। वहाँ पे बेसिकली नर्वस सिस्टम जो कि नर्व्स हैं वहाँ पे उनका भी, उनकी भी मेंटेनिंग और उसमें भी बेसिकली वो फ्लो बनाए रखेगा, ब्लड फ्लो इंक्रीज़ करेगा। और नर्वस टेंशन जो होती है, जैसे नर्व्स बेसिकली सिकुड़ जाती हैं तो कई बार वहाँ पे आपकी dark circles होने लगते हैं, पिगमेंटेशन होने लगती है नर्व सिकुड़ने से, ठीक है। ये ठंडी में बहुत ज़्यादा होता है, तो उसको अगर आप मसाज टाइप का करेंगे, इसलिए मैं कहता हूँ मसाज ज़रूर करें बॉडी की two to three time, two times a week आप मसाज ज़रूर करें, ठीक है।
तो अगर आप इसे फेशियल स्किन पे मसाज करते हैं तो आपकी जितनी भी फेशियल टेंशन है, ठीक है, जैसे कि नर्व्स का सिकुड़ना या फिर मसल्स में फैटिक आना, ठीक है, सो मसल्स का सिकुड़ना या फिर चेहरे में एकदम सिकुड़न टाइप का होना, ठीक है, लटकना, तो ये सब जो चेहरा बेसिकली लूजनेस होती है चेहरे में, ठीक है, उसे मैं कह रहा हूँ। तो उसे जब आप ऐसे मसाज करोगे तो एकदम आपका सही हो जाएगा। सो अब बात करते हैं, ये basically from the brand Patanjali Saundarya aloe vera gel, ठीक है, पतंजलि का ये ब्रांड है, नेचुरल ब्रांड है, ठीक है, आयुर्वेदिक ब्रांड है। सो अब इसमें बात करते हैं कि यहाँ पे इसके कंटेंट्स की बात करते हैं, क्या इस यहाँ पे इन्फॉर्मेशन है, तो मैं आपके लिए पढ़ के बताता हूँ। तो ये रिच इन Viatamin E है, ठीक है, ये पिंपल्स, रिंकल्स, मॉइस्चराइजिंग एवं त्वचा के प्राकृतिक सौंदर्य तथा बालों के लिए Aloe Vera Gel का प्रयोग करें। सो, अब मैं बात करूं कि जिसकी बेसिकली जिसकी ड्राई स्किन है, ड्राई स्कैल्प है, स्कैल्प बेसिकली जो वहाँ पे जड़ जिसे कहते हैं, बालों की जड़, ठीक है, सो वहाँ पे अगर डैंड्रफ बहुत ज़्यादा है या रूखापन है या बाल झड़ते हैं या बाल बेसिकली कम उगते हैं, तो फिर आप इसे Aloe Vera Gel बेसिकली नहाने के आधे घंटे पहले आप पूरे हेड पे या स्कैल्प पे अपने मसाज करें और उसे छोड़ दें, ठीक है, आधे घंटे तक छोड़ दें, फिर आप उसे वॉश आउट करें, तो जितने भी डैंड्रफ होंगे, स्कैल्प इची स्कैल्प होंगे, वो सब आपके नेचुरल तरीके से ठीक हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि मैंने आपको पहले कहा aloe vera contains antioxidants, oxygenated properties and Viatamin E. So ये बेसिकली आपके पूरे जितने टिश्यूज़ और मसल्स और जितने भी आपकी स्किन की लेयर्स हैं उनको डीप तक हील करेगा, ठीक है। सो अब इसमें आगे देखते हैं, त्वचा के विकारों एवं खुरदरापन, दाग, धब्बों आदि में Aloe Vera Gel पाँच से सात मिनट मसाज करें। जैसा मैंने कहा, धब्बापन, खुरदुरापन जो चेहरे पे जैसे बहुत ज़्यादा फोड़ा वगैरह हो जाता है जिसके, तो फिर जब वो ठीक होता है तो फिर उसके बाद भी बहुत ज़्यादा खुरदुरापन रहता है चेहरे पे, मतलब चेहरा एक बेसिकली एक अच्छा नहीं दिखता। तो उसको आप अगर अप्लाई करेंगे तो सेवन डेज़ में आपकी स्मूथ स्किन हो जाएगी, मतलब बेसिकली एक चेहरे की एक नेचुरल स्मूथ स्किन हो जाएगी, ठीक है। दाग धब्बे और चेहरा बेसिकली बहुत साफ़ होना चाहिए, उसमें बेसिकली कोई दाने वगैरह नहीं होने चाहिए जो कि आपके चेहरे को एकदम अच्छा नहीं दिखाते हैं गाइस, ठीक है। सो इसलिए ये आप यूज़ करें, विद इन सेवन डेज़ आपको रिजल्ट दिखना स्टार्ट हो जाएंगे, ये गारंटीड है, ठीक है। But two times day use करें आप अगर बहुत ज़्यादा है, ठीक है। नाइट में बेसिकली आप यूज़ कर सकते हैं और मॉर्निंग में भी, जैसा मैंने कहा नहाने से पहले आप थर्टी मिनट्स बिफोर आप इसे यूज़ करें। So if you think that aloe vera अगर आप नेचुरल प्रोवाइड कर सकते हैं, नेचुरल अवेलेबिलिटी है आपकी, तो फिर आप उसे यूज़ करें। बेसिकली वैसे ये भी आप यूज़ कर सकते हैं, क्यों? क्योंकि इसमें नेचुरल एलोवेरा ही बेसिकली एक कंटेनर में आपको दिया जा रहा है। So in this video I would suggest you at last that you must care about your skin and about your face, ठीक है, क्योंकि because no one else will uh, care for you, okay, ठीक है। So if you like this video, don't forget to like, share and please subscribe our channel Loversy. Thank you.